गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आप सबका स्वागत है इस वीडियो में। बच्चों, आज सैटरडे को class six seventh eight की कॉमन worksheet आती है। लास्ट टाइम आपकी कॉमन worksheet हिंदी की थी और इस टाइम आपकी worksheet है इंग्लिश की, जो आप लोग अपनी इंग्लिश की कॉपी में करेंगे। बच्चों, आज हम डिस्कस करने वाले सिक्स टू एट की कॉमन worksheet नंबर एटी एट। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। आज का जो हमारा थीम है बच्चों, वो है air pollution. तो यहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं कुछ इमेजेस दी गई हैं। आपको इन इमेजेस को देख के बताना है, लिखना है कि कौन सी इमेजेस हैं जो आपके लंग्स के लिए अच्छी हैं और कौन सी बुरी। जो अच्छी है उस पर गुड लिखना है और जो बुरी है उन पे बैड। तो चलिए करते हैं। बच्चों, आप सब जानते हैं ये पॉल्यूशन जो धुआं है हमारे लंग्स के लिए बहुत बुरा है, सो इट इज़ बैड। ये है जो ग्रीनरी है it is good. Fire burning ये भी पॉल्यूशन कॉज करती है, इट इज़ बैड। बच्चों जी के लिए मैं जी लिख रही हूँ और गुड के लिए मैं जी लिख रही हूँ और बैड के लिए B. Okay, this is good and this is bad. So all type of pollutions are harmful for our health. Now move on to the second question. बच्चों, सेकेंड क्वेश्चन में एक डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट दी गई है, वो रिपोर्ट हम समझेंगे और उसके बाद कुछ क्वेश्चंस के आंसर्स देंगे। तो चलिए देखते हैं। Air pollution kills an estimated 7 million people worldwide every year. ये कहते हैं जो air pollution है, सात मिलियन पीपल हर साल वर्ल्ड में मरते हैं just because of air pollution. जो वर्ल्ड, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है, डब्ल्यू एच ओ है, उन्होंने डाटा शो किया था कि 10 में से जो 9 लोग हैं they breathe air that exceeds W H O guidelines containing high levels of pollution. मतलब 10 में से 9 लोग ऐसे हैं जो ऐसी हवा को सांस लेते हैं जिसके अंदर पॉल्यूशन का कंटेंट बहुत ज़्यादा, मतलब पॉल्यूटेड एयर लेते हैं। जो ह्यूमन एक्टिविटीज़ हैं that are major sources of outdoor air pollution, उसमें कौन सी हैं? पहला है fuel combustion from the motor vehicles. ये सारी एक्टिविटीज़ हैं जिसकी वजह से air pollution बहुत ज़्यादा हो रहा है। एक तो मोटर व्हीकल में से धुआं निकलना, हीट और पावर जनरेशन जैसे कि ऑयल कोल प्लांट्स में, industrial facilities, municipal and agriculture waste site and one waste burning, residential cooking, heating, lighting with, lighting with polluting fuels, मतलब हम पॉल्यूटिंग फ्यूल्स यूज़ कर रहे हैं, uh, किसी चीज़ को जलाने के लिए। तो ये सारी जो चीज़ें हैं वो क्या कर रही हैं बच्चों, पॉल्यूशन का लेवल बढ़ा रही हैं। तो अब क्वेश्चन आंसर देखते हैं। What are the major sources of air pollution in Delhi? So बच्चों, अगर दिल्ली की बात करें सबसे ज़्यादा तो आपका फर्स्ट पॉइंट ही आएगा, air pollution के सोर्सेज ये हैं, कॉजेज ये हैं। Now the second is how many people die every year due to air pollution. तो बच्चों कितने लोग मरते हैं?
Seven million people, seven million people die every year worldwide due to air pollution. Now move on to the next third question. Third question है बच्चों, what is the full form of WHO? WHO stands for World Health Organization. Okay, next देखते हैं कार पूल, मतलब आपको कुछ फिल इन द ब्लैंक्स करने हैं, यहाँ पे हिंदी गई है, उनको यूज़ करके करना है। Delhi is facing a big challenge और air pollution nowadays, so I will not use dash on this Deepavali, so I will not use fire crackers. जो दिल्ली है वो क्या है बच्चों, बहुत बड़ा चैलेंज फेस कर रही है air pollution के मामले में, सो इस साल मैं दिवाली पे पटाखे नहीं जलाऊंगा और आशा करता हूँ आपने नहीं जलाए होंगे। I will request my parents to adopt dash when they go to their office. मैं अपने पेरेंट्स से रिक्वेस्ट करूँगी कि वो कार पूलिंग यूज़ करें जब वो ऑफिस जाएँ। कार पूलिंग क्या होता है बच्चों, एक ही गाड़ी में अलग-अलग वो लोग एक साथ बैठ के जा सकते हैं, जैसे कि बस यू हो, हो गई, आ, बस और मेट्रो यूज़ करते हैं कि एक ही जगह एक साथ लोगों को जाना हो तो एक में बैठ के चले जाएँ। उसी तरीके से अगर आप व्हीकल, पर्सनल व्हीकल यूज़ करते हैं लेकिन उसमें डिफरेंट पीपल जिनकी डेस्टिनेशन सेम है वो यूज़ करते हैं, तो उससे क्या होता है, कार पोल्यू, उसे कहते हैं हम कार पूलिंग, जिससे पॉल्यूशन कम होता है। थर्ड है everyone must switch off the engine of his vehicle when red light is on. जब रेड लाइट ऑन हो तो हमें अपनी गाड़ी का इंजन बंद कर देना चाहिए। I will plant at least two saplings to make my city neat and clean. Two saplings means बच्चों दो पौधे। आप जितने ज़्यादा पौधे लगाएंगे उतनी ज़्यादा आपकी सिटी ग्रीन एंड क्लीन होंगी और उतना ही ज़्यादा पॉल्यूशन आपका कम होगा। तो बच्चों ये थी आपकी ईजी सी worksheet, छोटी सी worksheet आप पाँच दस मिनट में कर लेंगे इसे। उसके बाद you are free for the whole day and don't forget to the quiz. दो वीक से आपकी क्विज़ नहीं आ रही थी बिकॉज ऑफ हॉलीडेज़, सो आपकी कल क्विज़ आएगी। Thank you so much for watching this video. I hope you like this video. Thank you.